नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा में हंगामे के बीच पेश हुआ दूसरा अनुपूरक बजट। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र का दूसरा दिन विपक्ष के हंगामे की भेंट चढ़ गया। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज प्रसाद साहू के ठिकानों से मिले कैश को लेकर भाजपा ने सदन के अंदर और बाहर जमकर हंगामा किया। हंगामे के बीच ही चालू वित्त वर्ष के लिए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने आठ हजार एक सौ ग्यारह करोड़ सतहत्तर लाख पंद्रह हजार रुपए का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया। विपक्ष की नारेबाजी के बीच ही अल्पसूचित प्रश्न, शून्यकाल और ध्यानाकर्षण लिए गए। इससे पहले सदन की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्ष दल सांसद धीरज साहू के मामले को लेकर चर्चा की मांग करने लगे। इस बीच भाजपा के कई विधायक बेल पर आ गए और नारेबाजी करने लगे। विपक्ष ने ईडी की ओर से सीएम को दिए जा रहे समन का जवाब नहीं देने का भी मामला उठाया। हंगामे के कारण सदन की कार्यवाही एक घंटे के लिए स्थगित करनी पड़ी। वहीं नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि सांसद साहू के ठिकानों से मिला कैश झारखंडियों से लूटा गया पैसा है, जल जंगल जमीन से लूटी गई राशि है। Jharkhand में सात लाख चौहत्तर हजार नौजवानों ने रोजगार के लिए कराया है रजिस्ट्रेशन। Jharkhand में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का हाल बेहाल है। यहाँ पर सात लाख चौहत्तर हजार नौजवानों ने रोजगार के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है, लेकिन निजी कंपनियों में सिर्फ छः हजार युवाओं को ही नौकरी मिली है। बता दें, Jharkhand में नौकरी के लिए पढ़े लिखे नौजवान मारे मारे फिर रहे हैं। आंकड़े बताते हैं कि राज्य में बेरोजगारी का क्या हाल है। पंद्रह नवंबर 2023 तक के डाटा के मुताबिक नियोजनालय में सात लाख चौहत्तर हजार युवक युवतियों ने रजिस्ट्रेशन करा रखा है। इनको रोजगार दिलाने के लिए राज्य सरकार ने Jharkhand राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 को विधानसभा से पारित कराया था। सरकार ने दावा किया था कि चालीस हजार रुपये वेतनमान तक की पचहत्तर प्रतिशत सीटों पर स्थानीयों को नियोजन मिलेगा। इसके लिए नियमावली 2022 भी बनाई गई। खुद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 17 मार्च 2023 को Jharkhand नियोजन पोर्टल का उद्घाटन भी किया था, लेकिन निजी कंपनियों में नियोजन को लेकर आए आंकड़े चौंकाने वाले हैं। Jharkhand विधानसभा घेराव करने पहुंचे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक। शीतकालीन सत्र के दौरान जहां सदन में विपक्ष का हमला सरकार झेल रही थी, वहीं दूसरी ओर सड़क पर पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक सरकार को खरी खोटी सुनाने में जुटे थे। कई महीनों से राजभवन के समक्ष आंदोलन कर रहे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ से जुड़ी बड़ी संख्या में कर्मी सोमवार 18 दिसंबर को विधानसभा घेरने पहुंचे थे। हालांकि विधानसभा से पहले जगन्नाथ मंदिर के समीप पुलिस कर्मियों के द्वारा लगाई गई घेराबंदी की वजह से उन्हें रोकना पड़ा। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक के आंदोलन को देखते हुए प्रशासन के द्वारा भारी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की गई थी, जिस वजह से इस आंदोलनकारी को आगे जाने से रुकना पड़ा। अपनी मांगों के समर्थन में सरकार पर दबाव बनाने में जुटे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ से जुड़े लोगों ने इस दौरान सरकार विरोधी नारे लगाए और सरकार की जमकर आलोचना की है।
क्यों नहीं सरकार को इस्तीफा देना चाहिए, नेता प्रतिपक्ष बोले। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने सत्ता पक्ष पर सदन को राजनीतिक प्लेटफॉर्म बनाने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में संवैधानिक संकट की स्थिति उत्पन्न हो गई है। उन्होंने पूछा है कि क्या मुख्यमंत्री को इस्तीफा नहीं देना चाहिए। शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन प्रश्नकाल की कार्यवाही शुरू होते ही भाजपा विधायकों ने वेल में आकर जमकर हंगामा किया। नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने कहा है कि चार साल तक बोलने नहीं दिया गया, अब चार मिनट तो बोलने दिया जाए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री की वजह से Jharkhand की बदनामी हो रही है, राज्य में संवैधानिक संकट की स्थिति उत्पन्न हो गई है। मुख्यमंत्री खुद एजेंसी के समन की अवहेलना कर रहे हैं, जो सही नहीं है। सीएम खुद कहते फिर रहे हैं कि हर स्थिति के लिए तैयार हैं। ऐसे में सरकार को इस्तीफा क्यों नहीं देना चाहिए, इस मसले पर बहस करने की जरूरत है। स्थानीय को नौकरी नहीं देने पर गुस्साई सरकार, कई पर जुर्माना। Jharkhand राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 के तहत स्थानीय युवाओं को रोजगार नहीं देने पर अब तक 2420 निजी कंपनियों को नोटिस जारी किया गया है। उनसे पूछा गया है कि क्यों नहीं उनके विरुद्ध संबंधित अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाए। वहीं 134 कंपनियों के विरुद्ध अधिनियम की अवहेलना के आरोप में जुर्माना भी लगाया गया है। जुर्माना के रूप में अब तक दस पॉइंट पाँच जीरो लाख रुपए की वसूली भी हुई है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने यह जानकारी विधायक उमाशंकर अकेला द्वारा पूछे गए सवाल के जवाब के रूप में दी है। इस अधिनियम के तहत निजी कंपनियों में चालीस हजार रुपये मासिक वेतन तक के सभी पदों के विरुद्ध पचहत्तर प्रतिशत पदों पर स्थानीय युवाओं को नियुक्ति करना अनिवार्य किया गया है। राज्य भर के पीडीएस डीलर एक से हड़ताल पर रहेंगे। राज्य के छब्बीस हजार पीडीएस डीलर जन वितरण प्रणाली के दुकानदार एक जनवरी से हड़ताल पर जाएंगे। Fair price shop dealers association ने इसकी घोषणा की है। एसोसिएशन की दस सूत्री मांगों के लिए डीलर आंदोलन करेंगे। एसोसिएशन के राज्य अध्यक्ष ज्ञानदेव झा ने बताया है कि 24 जिलों में पीडीएस केंद्र इस दौरान बंद रहेंगे। उन्होंने कहा है कि सरकार के बार बार के आश्वासन के बाद अब पीडीएस डीलर छल्ला हुआ महसूस कर रहे हैं। पिछले दो साल से राज्य के छब्बीस हजार पीडीएस डीलर मांगों की पूर्ति के लिए प्रयासरत हैं। इससे पहले आंदोलन की रणनीति के लिए सोमवार को एसोसिएशन की ओर से बैठक का आयोजन किया गया, जहां आंदोलन की रणनीति बनाई गई। पीडीएस डीलरों के आंदोलन में जाने से आम लोगों को परेशानी होगी। अनिश्चितकालीन हड़ताल से लोगों को खाद्यान्न संबंधी समस्याएं आ सकती है। बता दें कि हड़ताल देशव्यापी है, ऐसे में देश भर में इसका असर देखा जाएगा। सीटू ने श्रमिकों के पंजीकरण प्रक्रिया सरल करने को लेकर किया प्रदर्शन। सीटू ने Jharkhand राज्य निर्माण कामगार यूनियन के बैनर तले निर्माण श्रमिकों का पंजीकरण की प्रक्रिया सरल करने, पेंशन, छात्रवृत्ति, इलाज की व्यवस्था आदि चौदह सूत्री मांगों को लेकर श्रम विभाग कार्यालय पर निर्माण श्रमिकों ने जुझारू प्रदर्शन किया।
प्रदर्शन से पूर्व श्री कृष्ण सिंह पार्क डोरंडा से जुलूस निकाला गया, जिसका नेतृत्व सीटू Jharkhand के कार्यकारी अध्यक्ष भवन सिंह, निर्माण कामागार यूनियन के राज्य महामंत्री संजय पासवान, अध्यक्ष अमर उरांव, सुखनाथ लोहरा, प्रतीक मिश्रा व महेश मुंडा ने किया है। प्रदर्शन के माध्यम से श्रमायुक्त सह अध्यक्ष भवन एवं अन्य सन्निकार कर्मकार कल्याण बोर्ड को चौदह सूत्री मांग पत्र सौंपकर वार्ता किया, जिसमें निर्माण श्रमिकों का पंजीकरण की प्रक्रिया सरल करने, बीओसीडब्ल्यू में निबंधित लाभुकों के बंद लाभ अविलंब चालू करने, साठ वर्ष उम्र पूरा करने वाले निबंधित श्रमिकों को स्वीकृति बकाया पेंशन राशि का भुगतान करने, निबंधित श्रमिकों को मृत्यु के उपरांत मिलने वाले लाभ, अंत्येष्टि सहायता योजना, मृत्यु दुर्घटना सहायता योजना, पारिवारिक पेंशन सहायता योजना का लंबित आवेदन का निष्पादन करने जैसी मांगे को लेकर किया गया। तूफान और बारिश से मकान को क्षति पहुँचने पर मिलेगा एक लाख बीस हजार रुपये का मुआवजा। सरकार के गृह कारा व आपदा प्रबंध विभाग ने अतिवृष्टि, ओलावृष्टि व चक्रवातीय तूफान में मकान को हुए क्षति के मामले में मुआवजा राशि में बढ़ोतरी की है। सोमवार को बीस के अल्पसूचित प्रश्न के जरिए खरसावां से झामुमो विधायक दशरथ गगराई ने इस मामले को उठाते हुए कहा कि अतिवृष्टि, ओलावृष्टि व चक्रवातीय तूफान से हुए मकान को क्षति के मामले में देय मुआवजा की राशि काफ़ी कम है। उन्होंने सवाल में पूछा कि क्या सरकार इस मुआवजे की राशि में बढ़ोतरी कर रही है। बता दें, अतिवृष्टि, ओलावृष्टि व चक्रवातीय तूफान में मैदानी क्षेत्र में मकान के पूर्ण क्षति होने पर एक लाख बीस हजार रुपये व पहाड़ी क्षेत्रों में कच्चे मकान के पूर्ण क्षति होने पर एक लाख तीस हजार रुपये, पक्का मकान में पंद्रह फीसदी की आंशिक क्षति होने पर पैंसठ सौ रुपये और कच्चा मकान के पंद्रह फीसदी की आंशिक क्षति होने पर चार हजार रुपये मुआवजा मिलेगा। अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का होगा लाइव टेलीकास्ट। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को रांची में महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। सुबह में संगीतमय सुंदरकांड पाठ, महाआरती के बाद महाभंडारे का आयोजन किया जाएगा। शाम में मेन रोड हनुमान मंदिर परिसर को ग्यारह हजार दीपों से सजाया जाएगा। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए समिति ने संयोजक पंडित श्याम नारायण पांडे एवं सह संयोजक अमित चौधरी एवं अमरनाथ सरकार को बनाया है। Jharkhand के 1250 स्कूल कॉलेजों में हड़ताल। Jharkhand में संचालित वित्त रहित inter college, high school, Sanskrit school व मदरसा में सोमवार को शैक्षणिक हड़ताल रही। 1250 शिक्षण संस्थानों के प्रवेश द्वार पर ताला लटकता रहा। पठन पाठन सहित अन्य शैक्षणिक गतिविधियां ठप रही। हजारों विद्यार्थी स्कूल कॉलेज पहुंच गए थे, लेकिन ताला लगे रहने के कारण निराश होकर लौट गए। अनुदान की राशि चौगुना करने और वित्त रहित अनुदानित inter college, high school, Sanskrit school व मदरसा के शिक्षाकर्मियों को राज्यकर्मी का दर्जा देने, वेतन देने की मांग को लेकर लगभग दस हजार शिक्षकों व कर्मचारियों ने अपने अपने संस्थानों में प्रदर्शन किया व नारेबाजी की है।
Jharkhand में 29 दिसंबर को 8000 को मिलेगी सरकारी नौकरी। हजारीबाग के इचाक में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार के चार साल पूरा होने पर 8000 लोगों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि 29 दिसंबर को सरकार के चौथे स्थापना दिवस पर 8 से 9 हजार लोगों को सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। अभी तक सरकार ने 25 से तीस हजार सरकारी नौकरी युवाओं को दिया है। डबल इंजन की सरकार ने 11 लाख गरीबों का राशन कार्ड खत्म किया। हमारी सरकार ने चार साल में 20 लाख हरा राशन कार्ड बना दिया। 20 साल में 16 लाख लोगों को पेंशन से जोड़ा गया। हमारी सरकार ने चार साल में छत्तीस लाख साठ हजार लोगों को पेंशन से जोड़ा। Jharkhand निर्माण के समय सरप्लस बजट था। 20 वर्षों में विपक्षियों की सरकार ने खजाने को लूटने और अपनी जेबों में भरने का काम किया। बीजेपी व विपक्ष के लोग सिर्फ काम में अड़ंगा लगाते हैं। पलामू से पोस्टल असिस्टेंट संजय गुप्ता पंद्रह हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। पलामू के मेदिनीनगर स्थित मुख्य डाकघर में सोमवार को सीबीआई ने छापेमारी की। मुख्य डाकघर में मुख्य डाक अधीक्षक कार्यालय में कार्यरत पोस्टल असिस्टेंट संजय गुप्ता को सीबीआई की टीम ने पंद्रह हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ अरेस्ट कर लिया है। संजय गुप्ता के खिलाफ सीबीआई से शिकायत की गई थी। इसी के आलोक में सीबीआई की ओर से एक कार्रवाई की गई है। सीबीआई की टीम ने आरोपी से पूछताछ की। सीबीआई के इंस्पेक्टर चंदन कुमार सिन्हा ने संजय कुमार को घूस लेते गिरफ्तार किया है। गुरुजी क्रेडिट कार्ड और असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति का रास्ता साफ। Jharkhand में उच्च शिक्षा के विकास के लिए इस साल यानी 2023 में कई प्रयास किए गए। इस वर्ष विद्यार्थियों को बिना गारंटी लोन देने के लिए गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना लाई गई है। वहीं Jharkhand सरकार ने विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति के लिए विश्वविद्यालय को एक यूनिट माना। साथ ही 2400 असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति का रोस्टर क्लियर करते हुए विश्वविद्यालय को उपलब्ध कराया। विश्वविद्यालय ने इसके लिए जेपीएससी को अधियाचना उपलब्ध करा दी है। एक मंच पर आए चार पारा शिक्षक संगठन। बिहार के बाद Jharkhand में शिक्षकों की नाराजगी देखी जा रही है। एक ओर जहां बिहार में बीपीएससी शिक्षकों के इस्तीफा का मामला गरमाया हुआ है, वहीं Jharkhand में चार शिक्षक संगठन एक मंच पर आ गए हैं। अपनी मांगों को लेकर Jharkhand राज्य के पारा शिक्षक आंदोलन करेंगे। इसमें वेतनमान, ईपीएफ का लाभ व अनुकंपा पर नौकरी देने की मांगें शामिल हैं। सभी शिक्षक उन्नीस दिसंबर को विधानसभा का घेराव करेंगे। वहीं इसमें राज्य भर के पारा शिक्षक शामिल होंगे। वर्ष 2018 के बाद अलग अलग पारा शिक्षक संगठन फिर से एक मंच पर आए हैं। शिक्षकों ने Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा का गठन किया है। मांगे पूरी नहीं होने पर 28 दिसंबर से पारा शिक्षक मुख्यमंत्री आवास का अनिश्चितकालीन घेराव करेंगे।
गढ़वा में पुलिस और जेजेएमपी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। Jharkhand में एक बार फिर उग्रवादियों के साथ पुलिस की मुठभेड़ हो गई है। इसमें कम से कम दो नक्सलियों को गोली लगने की सूचना है। वहीं रंका के थाना प्रभारी इस मुठभेड़ में घायल हो गए हैं। उन्हें रिम्स रेफर कर दिया गया था, लेकिन रांची में उन्हें मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया। यहाँ पुलिस के सीनियर ऑफिसर्स ने उनसे मुलाकात भी की है। फिलहाल थाना प्रभारी शंकर प्रसाद कुशवाहा की हालात खतरे से बाहर बताई जा रही है। सूचना है कि एक उग्रवादी पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। पुलिस उससे पूछताछ भी कर रही है। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि घटनास्थल पर खून के धब्बे मिले हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि कम से कम दो नक्सलियों को गोली लगी है। वहीं मुठभेड़ देर रात तक हुई है। करीब साढ़े ग्यारह बजे हुई मुठभेड़ के बारे में ग्रामीणों को भी सुबह जानकारी हुई है। हालांकि गोलीबारी की आवाज़ें रात भर आती रही, लेकिन उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि पुलिस की जेजेएमपी उग्रवादियों से मुठभेड़ हुई है। जैक बोर्ड दसवीं और बारहवीं की आ गई डेट शीट। Jharkhand अधिविद्य परिषद जैक बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा की तारीख जारी हो चुकी है। किस दिन किस विषय की परीक्षा होगी, इसमें पूरा विवरण दिया गया है। यह भी बताया गया है कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षा किस समय में होगी। Jharkhand बोर्ड की माध्यमिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होगी और 26 फरवरी को खत्म होगी। इसके बाद 29 फरवरी से 12 मार्च तक मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की प्रायोगिक यानी प्रैक्टिकल एवं आंतरिक मूल्यांकन होगा। अगर अभी तक आपको इम्तिहान की डेट शीट नहीं पता है तो आप इसका पीडीएफ जैक की website jac dot Jharkhand dot G O V dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। सीएम के गुमला आगमन से पहले गांवों के लोगों ने की बैठक, वोट नहीं देने की कही बात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 19 दिसंबर को कसीरा पंचायत के छापर टोली गांव में आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होंगे। सीएम के कसीरा पंचायत आने से दो दिन पहले रविवार को एक दर्जन गांवों के ग्रामीणों ने जर्जर सड़क का मुद्दा उठाया। ग्रामीणों ने केंद्र व राज्य सरकार को चेताते हुए कहा है कि अगर एरोड्रॉप से कसीरा भाया ओलमुंडा से ओकबा तक 30 किलोमीटर जर्जर सड़क नहीं बनी तो 2024 के चुनाव में वोट नहीं देंगे। रांची में बाइक चोर गिरोह के पांच सदस्य गिरफ्तार। पुलिस ने बाइक चोर गिरोह के पांच सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। इसकी पुष्टि रांची के एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने की है। उन्होंने बताया है कि यह गिरोह शहर के कई इलाकों में सक्रिय था। इस बाइक चोर गिरोह में शामिल तीन अपराधी बाइक की चोरी करते थे और दो अपराधी चोरी की गई बाइक का फर्जी पेपर बनाकर बिक्री करते थे। रांची के अरगोड़ा थाना क्षेत्र और सुखदेव नगर इलाके में यह गिरोह ज़्यादा सक्रिय था। धन्यवाद।